क्या आपने इसका यूज किया है facial hair को साफ़ करने के लिए? नहीं किया हो तो चलिए आज मैं आप लोग को बताती हूँ कि इसका यूज करके किस तरीके से आप घर पे दो से तीन मिनट में facial hair को साफ़ कर सकती हैं। मोस्टली हम ज़्यादा से ज़्यादा फेस पैक का यूज करते हैं, लेकिन वो बाल नहीं निकालता है, एक भी बाल साफ़ नहीं होता है। और हम कोई अलग सी होम रेमेडी की तलाश में रहते हैं कि कोई ऐसा तरीका मिल जाए जिससे कि इंस्टेंट बाल साफ़ भी हो जाए और दोबारा से जो बाल आए उसकी ग्रोथ भी थोड़ा कम हो। तो आज का वीडियो आपके लिए है। अगर आप कोई ऐसी होम रेमेडी की तलाश में है तो इस वीडियो को देखिए और पूरी जानकारी लेकर जो तरीका बताया जा रहा है सेम उसी तरीके से बना करके इसे लगाइए। पहली बार में आपको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिखेगा, बहुत अच्छा एक काम भी करता है। तो इसे किस तरीके से बनाना है, लगाने का प्रोसेस क्या है, वो भी आगे देख लेते हैं। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी आप लोग को हेल्पफुल लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो हम ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को और देख लेते हैं कि इसे बनाना कैसे है। सबसे पहले हमें यहाँ पे लेना है एक कटोरी ले लीजिएगा और इसमें आपको दो से तीन चम्मच भर के ले लेना है शहद। आज इस रेमेडी को तैयार करने के लिए हम ज़्यादा मात्रा में शहद का यूज कर रहे हैं जो इंस्टेंट बालों को साफ भी करेगा। तो हम यहाँ पे दो चम्मच भर के ले रहे हैं शहद। जिनके स्किन को शहद नहीं सूट करता है तो वो लोग इस केस में चीनी का यूज भी कर सकती हैं, पर शहद का यूज करेंगी तो बहुत अच्छा ये रिजल्ट भी देगा। तो हम यहाँ पे लिए हैं शहद और शहद में एक से डेढ़ चम्मच ऐड किए हैं नींबू का रस। यहाँ पर मैं चीनी नहीं ले रही हूँ, लेकिन अगर आपके स्किन को ना सूट करता हो शहद तो फिर आप इसमें चीनी ले लीजिएगा, ठीक है जी। नींबू का रस डालने के बाद इसे स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत सारे लोग परेशान हो रहे होंगे कि ये कौन सी रेमेडी है, कैसे बनाना है, तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत अच्छी आपको जानकारी मिलने वाली है। हर किसी के फेस पे छोटे-छोटे रोए की प्रॉब्लम होती है जो कि उतना ज़्यादा दिखता नहीं है, पता नहीं चलता है, लेकिन परेशानी कब होती है, बाल बहुत ज़्यादा आ जाता है, देखने में स्किन काला सा लगता है, तब जाके परेशानी होती है कि इसे हमें साफ करना है। तो बिल्कुल भी आपको कहीं पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग के लिए हर बार नई नई रेमेडी शेयर करती हूँ जो आपकी स्किन को सूट करे और आपके पास इजीली मिल जाए, उसे बना करके लगाइए, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। पार्लर जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें हम ऐड किए हैं चुटकी भर फिटकरी का पाउडर यानी कि एलम, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालिएगा, ज़्यादा नहीं लेना है। जो फिटकरी होता है ना वो facial hair को हटाता भी है और स्किन को फेयर भी करने का काम करता है। अब इन सभी को मिक्स करके हम चलते हैं किचन में और किचन में इसे हमें गैस का फ्लेम ऑन करके रख देना है और गैस का फ्लेम बिल्कुल कम ही रखिएगा, ये बहुत ज़्यादा कम है तो थोड़ा ध्यान से इसे बनाना है। इस रेमेडी को बनाकर रखना नहीं है तो इसलिए मैं बहुत कम बना रही हूँ ताकि एक बार में लगाने से ख़त्म हो जाए, ठीक है। इसे स्पून से चलाते रहिएगा, जैसे जैसे चलाएंगे ना ये गाढ़ा होता जाएगा, क्योंकि इसमें हम पानी भी नहीं लिए थे, सिर्फ नींबू का रस था और थोड़ा सा फिटकरी का पाउडर है और दो चम्मच भर के इसमें हम शहद लिए थे। सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट था, तो अच्छे से थोड़ा बनाइएगा नहीं तो जल जाएगा। तो फिर आप लोग बाद में कमेंट करेंगे कि मेरा तो उतना अच्छा बना भी नहीं था और एक भी बाल नहीं निकला। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, आप लोग देख सकते हैं। इसी स्टेप पर गैस को बंद कर दीजिएगा और ये पूरी तरह से बन गया है।
बनने के बाद जब ये थोड़ा सा ठंडा होगा ना तो इसे हमें दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। अगर ज़्यादा जल जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा गाढ़ा बन जाता है, तो फिर जब ये ठंडा होगा ना तो पूरी तरह से पट्टी टाइप का हो जाएगा, उतना अच्छा ये काम नहीं करेगा। तो जैसे ही इसमें बबल्स आने लगे तुरंत आप गैस को बंद कर दीजिएगा। अब इसे हम दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसमें क्या और हम मिक्स करेंगे और लगाने का जो प्रोसेस है वो क्या है उसे दिखाने से पहले आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि ये वीडियो थोड़ा सा भी आप लोग को पसंद आए तो एक लाइक करके अपने फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। हर एक वीडियो में आपको कुछ ना कुछ अलग और यूनिक ज़रूर देखने को मिलता होगा, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी करिए। लाइक नहीं करते हैं तो लाइक भी किया करिए, जो कमी दिखता है कमेंट करके बताइए, उसका मैं सुधार करूँगी। अब इसे हम दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसका कलर भी आप लोग देख सकते हैं। इसमें हम चुटकी भर ऐड किए थे हल्दी का पाउडर, जो कि मैं थोड़ा सा स्किप हो गया है, नहीं दिखा पाई हूँ, बिल्कुल थोड़ा सा ही, ताकि जब बाल हटे तो वहाँ पे दाना ना निकले, तो इसलिए मैं थोड़ा सा ही हल्दी पाउडर इसमें डाली थी। और आप लोग देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये बन के तैयार हुआ है। जब आप इसे लगाएंगे ना और पहली बार में काफ़ी सारा बाल भी ये साफ़ करेगा। अब इसे लगाने का प्रोसेस क्या है, तो जहाँ पर भी आप इसे लगाना चाहती हैं, लगाने से पहले उस एरिया को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा, पानी पोंछ लीजिएगा और थोड़ा सा आपको टेलकम पाउडर लेकर के लगा लेना है। पाउडर लगा लेंगी ना तो जो बाल है वो स्किन को छोड़ देगा और जो बालों का जड़ है ना वो काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो जाएगा। फिर आराम से जो अनचाहे बाल है ना वो क्लीन भी हो जाएगा। तो अच्छे से स्किन को क्लीन कर लीजिएगा। सबसे पहले इसे हमें ठंडा कर लेना है, गर्म ही नहीं लगाना है। थोड़ा सा इस बात का भी ध्यान दीजिएगा, नहीं तो गर्म रहेगा ना तो स्किन थोड़ा सा रेड हो भी सकता है। तो ठंडा करने के बाद इसे लगाने का प्रोसेस क्या है वो भी मैं आगे आप लोग को दिखा दे रही हूँ। वैसे बालों की ग्रोथ नहीं है तो इसलिए मैं पाउडर का यूज यहाँ पे नहीं कर रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं स्किन क्लीन है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा अनवांटेड हेयर्स है, facial hair है, तो थोड़ा सा आप पाउडर लगा लीजिएगा स्किन को क्लीन करने के बाद, ठीक है। उससे क्या होगा कि बाल आराम से निकल जाएगा और दर्द भी नहीं होगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। कई बार तो ऐसा होता है कि एज बढ़ने के साथ साथ फेस पे इतना ज़्यादा बालों की ग्रोथ हो जाती है, कई बार हार्मोन्स में इतना ज़्यादा बदलाव हो जाता है कि अनवांटेड हेयर्स अपने आप आने लगता है, बालों की ग्रोथ दिन प्रतिदिन बढ़ने लगती है। तो ऐसे में हम बहुत ज़्यादा परेशान भी हो जाते हैं और सीधे हम केमिकल ट्रीटमेंट कराने लगते हैं। मार्केट में वैसे बहुत सारा क्रीम आपको मिल जाएगा जो कि दावा करता है कि हेयर को रिमूव करने के बाद दोबारा से बाल नहीं आता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। बाल साफ़ हो जाता है लेकिन दोबारा से उसकी ग्रोथ बहुत जल्द आ जाती है। और हेयर रिमूवल क्रीम यूज करने के बहुत सारे नुकसान भी हैं जो कि स्किन को बहुत ज़्यादा डार्क भी कर देता है।
ठीक है? या तो हम जो पार्लर में जाकर वैक्सिंग कराते हैं वो भी स्किन को काफ़ी ज़्यादा डार्क कर देता है। तो ऐसे में आपको सिर्फ घरेलू नुस्खा ही यूज करना चाहिए जो बालों को साफ़ भी करे और आपके स्किन को कोई नुकसान भी ना पहुंचाए। बहुत अच्छी होम रेमेडी है, इसे आप लगाएंगे ना तो आपको खुद फ़र्क दिखेगा पहली बार में और रेगुलर बेस पे आप इसे लगाना शुरू भी कर देंगी। ये वीडियो आप लोग को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर न्यू है, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। इस रेमेडी को टीनेजर बच्चे भी यूज कर सकते हैं। जो गर्ल होती हैं ना, उनके अपर लिप पे काफ़ी ज़्यादा बाल दिखता है, जो कि मूछ की तरह लगता है, देखने में अच्छा नहीं लगता है और बच्चों के साथ बच्चों की मम्मी भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। तो इस रेमेडी को आप अपने बच्चों के फेस पे भी लगा सकती हैं, जहाँ जहाँ बाल है उस एरिया पे लगा करके अच्छे से वैक्स कर लीजिएगा थोड़ा आराम से, ताकि ये बालों को क्लीन कर दे। बिल्कुल नेचुरल है और इसमें ऐसा कुछ हम यूज भी नहीं किए हैं कि बच्चों की स्किन को ये नुकसान भी करेगा। तो इसे बनाकर आप अपने फेस पे भी लगाइए, बच्चों के फेस पे भी लगाइए। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।